तो इको टाइम्स न्यूज अनलेसिस तो आज हम एक नई खबर के साथ हैं जिसमें खबर हमारे पास यह है कि अनकाडमी डाटाबेस ऑफ टून्टी टू तो देखिए अनकाडमी का डाटाबेस 22 मिलियन यूजर्स का हैक हो चुका है और जो की सेल के लिए रिप्रेजेंट कर दिया गया है तो बहुत बड़ी खबर है हमारे पास आज की यह आगे बढ़ते हैं सबसे पहले यह समझते हैं कि अनकाडमी प्लेटफॉर्म क्या है तो द अनकाडमी ने जो की UPSC की वीडियो बनाते थे उनको अपलोट करना स्टार्ट कर दिया तो डेट इस ला को फाउंडर ऑफ अकैडमी तो रोमन सेनी कौन है को फाउंडर है अनकाडमी के और अनकाडमी है क्या आखिरकार इंडिया लार्जस्ट लर्णिंग प्लेटफॉर्म का भी एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म बनता जा रहा है ठीक है तो दोनों ने मिलके ही इस अनकाडमी प्लेटफॉर्म की स्टार्ट करी उसके बाद इनसे बहुत सारे लोग जोड़ चुके हैं और आज मिलियंस और टीचर इनसे जुड़े हुए हैं तो देखिए यहां अगे बढ़ते हैं हम तो लगबग पाईस मिलियन यूजर्स का डाटा है को चुका है ब्रीच कर लिया गया है विट कॉंटेक्स ऑफ इंप्लाइज ऑफ विप्रो इंफोसेस कोगनिजन्ट गूगल और फेस्बुक चैसे बड़े-बड़े इंप्लाइज का डाटा भी यहा इनके दुरम एकन गख यहां पर कर लिया कै gustado कि छुट प्रीयच कर लिया गया है यहाँ यह अफ करिज और यहां पर यह!」 स्टार्ट हुई है यह अभी से नहीं यह जैन से स्टार्ट हो चुकी थी और लगभग तीन महीं तक का जो डाटा आ रहा है यहां पर बहुत सारे millions of accounts को लगभग 20 million accounts का डाटा है कर लिया गया है आगे बढ़ते हैं अनकी इन इस्टेट पैंट कंफर्मिशन रिलेटेट टू 11 million learners हैट बीन कंप्रोमाइज तो 11 million लोगों की जो basic information है उनके साथ कंप्रोमाइज किया गया बट सेट नो sensitive information such as financial data location और passwords है बीन लीग तो देखिए अब अनकाडमी के दोरह बताया जा रहा है कि कोई भी उनकी sensitive information जैसे कि उनके financial data सर उनने courts purchase कर रखा है या passwords को leak नहीं हुआ है the company said it is conducting further background checks and will keep users updated company का ऐसा भी कहना है कि users को अपना faith बनाए रखना चाहिए हमारे साथ में और हम चेक कर रहे है background checking proceed हो रही है और users को update किया जाएगा इस basis पे ठीक है तो बहुत important statement आया है कि no sensitive information of the unacademy leaked आगे बढ़ते हैं इसमें हम unacademy recently raised a series of देखी unacademy को अभी-अभी इसने 130 million dollar का fund raise किया था series f round के थूँ ठीक है जिसमें कौन-कौन सी firm इन्होंने investment किया था facebook general atlantic और सिक्क्या ने investment किया था तो बहुत जादा ही fund यहां पर raise किया गया था इन academy के दोरह लेकिन इसके बाद इनका data breach कर लिया गया है the hackers are only putting up the user records are for sale at this time तो hackers अभी क्या कर रहे हैं hackers बेच रहे हैं इसके data को यहां पर sale कर रहे हैं and may have access to more information अब देखिए hackers यह साइबल के द्वारा यह बात बताई जा रही है जिसने यहां पर research किया इसके उपर वो कह रहे हैं कि hackers अभी तो सिर्फ sale कर रहे हैं और जादा से जादा information को gathered करने की कोशिश कर रहे हैं जो data hack हुआ है the firm recommended that registered and academy learners and educators immediately change their passwords on their site तो अभी आप अगर तुरंत वीडियो देख रहे हैं और अगर आपने unacademy पर अपना account बना रखा है तो तुरंत इसका password और profile वगरा completely change कर लीजे है इसका ठीक है क्योंकि आपका data भी उन 20 million users में हो सकता है जिसका data breach हुआ हो तो देखिए यहां पे हमारी country में आज भी data privacy को लेके बहुत सारे concerns है हम अभी कल नीज में पढ़ ले थे आरोग सेतु के data को लेके भी comments किये जा रहे थे और आज ही ये खबर आ रही है unacademy का data breach हो चुका है जो की world India's largest learning platform है तो यह बहुत sensitive information है please guys if you like this video comment share subscribe and please share this information to other users okay guys thank you bye